जाको राखे साइया मार सके ना कोई, डायलॉग देकर प्रेस कॉन्फ्रेंस का समर्पण करने वाले सचिन पायलट ने जयपुर में अनशन कर ही लिया। अनशन से फोटो गायब नजर आए सोनिया गांधी के, राहुल गांधी के और कांग्रेस के चुनाव चिन्ह हाथ के पंजे के। क्या कुछ संभावनाएं बनती है rajasthan में सचिन पायलट के इस अनशन की और इसके बाद में सचिन पायलट किस ओर मूव करेंगे, यह कई आ, सवाल rajasthan के जेहन में है। इस समर्थन में कई नेता पहुंचे जिनमें कांग्रेस के बड़े नाम हैं जो कि पहले राजसमंद से सांसद रह चुके हैं, गोपाल सिंह जो कि वरिष्ठ बोर्ड के अध्यक्ष भी हैं, वहां पर पूर्व विधायक और भीनमाल से प्रत्याशी रहे समरजीत सिंह पहुंचे। समरजीत सिंह पुराने कांग्रेसी हैं, उनके पिता पहले कांग्रेस सरकार में मंत्री रह चुके हैं। इसके अलावा वहां पर पहुंचे पाली के पूर्व विधायक भीमराज भाटी जो कि एक कट्टर नेता की और एक आवाज उठाने वाले नेता की छवि रखते हैं और एक बड़ा वोट बैंक भी उनका प्रभाव रखता है। इन सब के बीच में rajasthan में सबसे बड़ी चर्चा जो वो है कि सचिन पायलट का अब क्या होगा। इसी बीच आम आदमी पार्टी के प्रभारी विनय मिश्रा ने भी ट्वीट करके सचिन पायलट के धरने को समर्थन दिया है। एआईएमआईएम ने भी समर्थन दिया है। राजेंद्र राठौड़ ने भी ये कहा है, जो कि हाल ही में प्रतिपक्ष के नेता बने हैं, उनका ये कहना है कि सचिन पायलट का यह धरना कांग्रेस के ताबूत में आखिरी कील होगा। आपको बता दें, सचिन पायलट का कहना है कि वसुंधरा सरकार में हुए घोटालों की जांच को लेकर अनशन है। घोटाले अशोक गहलोत सरकार में भी कम नहीं हैं। यहां तक कि सरकार में चिकित्सा एवं स्वास्थ्य मंत्री रहे और बाद में हटाकर गुजरात भेजे गए। गुजरात से बड़े मार्जिन से पार्टी को हराकर लौटे रघु शर्मा पे भी आरोप रहे हैं। इसके अलावा भी कई तमाम मंत्रियों पे इस तरह के आरोप रहे हैं जिन पे भ्रष्टाचार पे बात होनी चाहिए थी। सचिन पायलट उन पर नहीं बोले, केवल वसुंधरा राजे के भ्रष्टाचार को उन्होंने मुद्दा बनाया, क्योंकि उनका एक कहना है कि वादा जो किया गया सरकार बनाने के लिए उनके नेतृत्व में कांग्रेस के अध्यक्ष के नाते किया गया था, उस वादे को गहलोत सरकार ने पूरा नहीं किया है। उन्होंने लगातार इन चीजों को उठाया, गहलोत सरकार को पत्र लिखे, आला कमान को पत्र लिखे। हालांकि सुखजिंदर सिंह रंधावा जो कि प्रभारी है, उन्होंने इस पर इनकार किया है, लेकिन सचिन पायलट ने कहा है रंधावा अभी आए हैं, माकन को पूरी जानकारी दी गई थी। आपको बता दें, 25 सितंबर 2022 को अजय माकन, अभी अध्यक्ष बने मल्लिकार्जुन खड़गे, ये पर्यवेक्षक के तौर पे आए थे और सीएलपी की बैठक करनी थी, वो बैठक नहीं हुई। और साफ तौर पर अशोक गहलोत का जो खेमा है, जिसके नेतृत्व कर रहे थे विधि राज्य मंत्री जो शांति धारीवाल, महेश जोशी जो कि विधानसभा में सचेतक हैं और कांग्रेस में जोड़-तोड़ की राजनीति के माहिर अशोक गहलोत के एक खासम खास बताए जाने वाले धर्मेंद्र राठौड़। इन तीनों पर कार्रवाई पेंडिंग है, अभी तक किसी तरह की कार्रवाई इनके खिलाफ नहीं की गई। इससे आहत अशोक गहलोत के खिलाफ सचिन पायलट लगातार आहत होते गए। इसके बाद अशोक गहलोत ने गुजरात चुनाव से ठीक पहले पाली के रोहट में एक नेशनल चैनल को दिए हुए इंटरव्यू में सचिन पायलट पर गद्दार जैसे आरोप लगा दिए। आरोप लगाने से अशोक गहलोत की सदारत में आगे बढ़ने वाले नेता रामलाल जाट भी पीछे नहीं रहे। रामलाल जाट ने उन्हें दोगलापन की स्थिति वाला भी बता दिया। उन्होंने कहा कि सचिन पायलट स्थानीय सरकार को घेरते हैं लेकिन आला कमान की तारीफ करते हैं, यह दोगलापन है। तो नाकारा, निकम्मा, गद्दार, दोगलापन जैसे शब्दों से लगातार सचिन पायलट को चोट पहुंचाई जाती रही। जैसा कि तमाम मीडिया में चर्चा है कि सचिन पायलट अब क्या कर सकते हैं, ये एक बड़ा मुद्दा है। लेकिन आज जो सचिन पायलट का धरना था, इसमें बड़ी संख्या में लोग जुटे, खास करके युवा आए, महिलाएं आई और किसान वर्ग के भी लोग आए। ऐसे लोग इस धरने में पहुंचे जिन्हें उम्मीद है, जिन्हें विश्वास है कि कोई ऐसा व्यक्ति हो जो सिद्धांत की राजनीति को आगे लेके चले। सचिन पायलट इसे कितना आगे लेके जाएंगे ये देखने वाली बात होगी। लेकिन अगर हम जनता की बात करें, क्योंकि अशोक गहलोत भी बात पार्टी और सरकार की कर रहे हैं, सचिन पायलट भी पार्टी और सरकार तक, लेकिन जनता की बात कौन कर रहा है? जनता जो कि लोकतंत्र में सबसे इंपॉर्टेंट, लोकतंत्र, तंत्र तो है या नहीं वो बात अलग है, कैसा है, किसके लिए और किसके द्वारा वो बात अलग है, लेकिन जनता यानी कि पब्लिक, जनतंत्र, जनता के बिना जनतंत्र नहीं बनता। और जनता ही अगर मालिक है तो क्या उसके लिए कोई ऐसा लीडर है या कोई ऐसा नेता है जो उसकी मांगों को, उसकी बात को आगे ले जाए और उसके हित में निर्णय ले? अशोक गहलोत के तीसरे कार्यकाल में सभी विज्ञापनों को देखें तो वो ये नहीं कहते कि मेरी सरकार ने ये किया, वो ये कहते हैं लगभग विज्ञापनों में कि यह मैंने किया। आज भी अशोक गहलोत ने एक विज्ञापन ही जारी किया और ये कहा कि 2030 तक प्रदेश को आगे ले जाना है, चौथी बार गहलोत सरकार जैसी बात चल रही है। ऐसे में सबसे बड़ी बात आती है, युवा आक्रोश यहाँ भी है, पेपर लीक के प्रकरण हैं, भ्रष्टाचार के प्रकरण हैं, जो एक महिला अधिकारी दो करोड़ की रिश्वत के मामले में पकड़ी गई थी, कानूनों के इंप्लीमेंटेशन की लचर स्थिति के चलते वो बरी हो गई। यहां तक कि जयपुर में एक बम ब्लास्ट जिसमें सत्तर से अधिक लोग मारे गए थे, दो सौ पौने दो सौ लोग घायल हुए थे, उसके आरोपी लचर पैरवी के आधार पर बरी हो गए। और सरकार अगर ये दावा करती है कि वो बेहतरी के लिए प्रयास कर रही है। यहाँ गैंगस्टर शरण ले रहे हैं, तमाम तरह के मुद्दे हैं जिन पे जनता जवाब चाहती है, यूथ जवाब चाहता है। सचिन पायलट की रैली में ऐसे आक्रोश वाले लोग हमें देखने को मिले। लगातार हमने युवाओं से बात की, हमने बुजुर्गों से बात की, उनकी उम्मीदें कहीं ना कहीं टूट रही हैं। सचिन पायलट उन्हें एक विकल्प के रूप में नजर आ रहे हैं। वो कितना प्रभावी विकल्प होंगे या किन विकल्पों को सचिन पायलट अपनाएंगे, ये अपने आप में एक देखने वाली बात है। विरोध का स्वर सचिन पायलट के पिता राजेश पायलट ने भी उठाया था, पार्टी उन्होंने नहीं छोड़ी, तो क्या सचिन पायलट पार्टी में ही रहेंगे या पार्टी छोड़ देंगे, ये एक सबसे बड़ा सवाल है। तमाम तरह के पहलुओं पे अलग-अलग तरीके की बात चल रही है, लेकिन सचिन पायलट ने अभी तक अपना रुख इस अनशन के बाद राजनीतिक कदम क्या होगा, यह अपना अनशन कांग्रेस महात्मा गांधी का जो फोटो लगा था तो महात्मा गांधी के अनुसार आत्मशुद्धि का एक माध्यम है, संकल्प सिद्धि का एक माध्यम है, और उसी माध्यम को एग्जीक्यूट करने की कोशिश सचिन पायलट ने आज की है, जो कि लगभग सफल नजर आई है। बड़ी संख्या में भीड़ यहां पर आई, जिसमें महिलाएं थी, जिसमें युवा थे, जिसमें किसान थे। सचिन चौथी बार अशोक गहलोत सरकार का नारा बुलंद है, लेकिन इसी बीच सचिन पायलट अगर कोई उड़ान भर लेते हैं, सचिन पायलट किस ओर जाएंगे? उन्हें हनुमान बेनीवाल न्योता दे चुके हैं, क्या वे भारतीय जनता पार्टी में जा सकते हैं? जिस तरह से आम आदमी पार्टी ने उनके इस अनशन को समर्थन दिया है, उससे क्या वो आम आदमी पार्टी का दामन थाम सकते हैं, या सचिन पायलट उसी तरह विरोध करेंगे जैसे उनके पिता राजेश पायलट ने किया था कि वो जो जनता के हक की बात है वो उठाएंगे और पार्टी में रहते हुए ही उठाएंगे। अगर वो पार्टी में रहते हैं तो ये पार्टी विरोधी कदम, इसको रंधावा ने बता दिया, जयराम रमेश ने अशोक गहलोत के प्रभाव पर एक प्रेस नोट लिख दिया, पवन खेड़ा इस पे जवाब देंगे, ये तमाम बातें आ रही है। तो क्या सचिन पायलट पे अनुशासनात्मक कार्रवाई होगी? अगर सचिन पायलट पर अनुशासनात्मक कार्रवाई होती है तो धर्मेंद्र राठौड़, शांति धारीवाल और महेश जोशी पर कार्रवाई अभी तक पेंडिंग क्यों है? अगर उसी तरह की कार्रवाई सचिन पायलट पे होगी तो कांग्रेस की स्थिति चुनाव में ठीक नहीं रहने वाली है। कुल मिला के देखना यह है कि कांग्रेस जिसे एकजुट हो कर्नाटक का चुनाव लड़ना चाहिए, उसकी जगह यही नाटक कर रही है rajasthan में। तो यह नाटक प्रहसन जो पैदा हो रहा है rajasthan में, वो बहुत ही एक अलग तरह का माहौल खड़ा कर रहा है। वैसे नाटक कर्नाटक में भी शुरू हो चुका है, क्योंकि कर्नाटक में डीके शिवकुमार और सिद्धारमैया दो नेता उसी तरह सीएम बनने की दौड़ में हैं जैसे सचिन पायलट अशोक गहलोत 2018 में थे, और डीके शिवकुमार ने मल्लिकार्जुन खड़गे को सीएम बनाने की मांग करके दलित सीएम का कार्ड खेल दिया है। अब दलित सीएम के कार्ड में दो लोग और आ गए हैं। इसी बीच कांग्रेस में मारवाड़ी में एक कहावत है कि मंडी सांकड़ी और मोडा गणा, अर्थात ये स्थिति है कि तीन डब्बे या तेरह टेटी वाली कहानी भी कही जाती है, कहावत कही जाती है। तो ऐसी स्थिति कांग्रेस में है कि जब नेतृत्व कमजोर होता है तो पार्टी इसी तरह से लड़ झगड़ के खत्म होती है। कांग्रेस में अगर नेतृत्व की बात, ये बेसिकली जो लड़ाई देखी जाए, एक वीडियो में मैंने पहले भी कहा कि ये लड़ाई जो है वो युवा और बुजुर्गों के बीच की है जो सचिन पायलट लड़ रहे हैं। कांग्रेस में हमेशा से बुजुर्गों ने यूथ नेतृत्व को स्वीकार नहीं किया। मैं आपको उन्नीस सौ उनचालीस का उदाहरण बताता हूं, जब त्रिपुरी अधिवेशन में दोबारा सुभाष बोस चुनाव लड़ने वाले थे, अध्यक्ष बनना चाहते थे, लेकिन महात्मा गांधी ने चुनाव लड़ने के लिए मौलाना अब्दुल कलाम को कहा। मौलाना अब्दुल कलाम आजाद ने कहा कि ये वो चुनाव नहीं लड़ेंगे, क्योंकि वो कलकत्ता में एक कार्यक्रम में सुभाष बाबू के साथ गए और उन्होंने उनका जो स्वैग देखा तो अबुल कलाम आजाद का जो चुनाव लड़ने का मानस था उसकी हवा निकल गई। बाद में गांधी ने नेहरू को लेटर लिखा है कि मौलाना जो है वो कांटों भरा ताज पहनना नहीं चाहते, आप खुद चुनाव लड़िए। नेहरू चूंकि सुभाष से पहले अध्यक्ष रहे थे, उन्होंने भी मना कर दिया। लिहाजा पट्टाभी सीतारामैया को उम्मीदवार बना दिया गया। गांधी जी ने उनके पक्ष में अपील भी जारी कर दी, उसी तरीके की जैसी इंदिरा गांधी करती रही हैं अपील। इंदिरा गांधी ने जब अड़सठ का चुनाव हुआ था जिसमें नीलम संजीवा रेड्डी थे, तब उन्होंने अंतरात्मा की आवाज सुनने की बात कह दी। इसी तरह से सोनिया गांधी ने, आप देख सकते हैं कि खरगे का जब चुनाव हुआ तो गांधी परिवार एक तरफा ही नजर आया। तो कांग्रेस में यह परंपरा उस वक्त शुरू हुई थी। फिर सीतारामैया जयपुर में ही 1948 के अंदर पहली बार कांग्रेस के जो आजादी के बाद अधिवेशन हुआ जयपुर में, उसमें वो अध्यक्ष बने थे पार्टी के। एक साल अध्यक्ष रहे, उसके बाद में चुनाव हुआ। उस चुनाव के अंदर पुरुषोत्तम दास टंडन जो कि सरदार वल्लभ भाई पटेल के कैंडिडेट थे और दूसरे थे जेबी कृपलानी जो कि नेहरू के कैंडिडेट थे, दोनों आपस में चुनाव में बड़ा जबरदस्त माहौल खड़ा करते हैं, लेकिन पटेल का कैंडिडेट जीत जाता है, नेहरू का कैंडिडेट हार जाता है। नेहरू बाद में कुछ समय बाद कांग्रेस की सदारत अपने हाथ में ले लेते हैं और फिर उनकी जो कृपा पात्र लोग रहे या उनके जो उनके हिसाब से चलने वाले लोग रहे वही अध्यक्ष बनते गए। एक मौका ऐसा आया इंदिरा गांधी के दौर में जब के कामराज की जो सिंडिकेट थी वो काफी प्रभावी थी। बाद में यंग टर्क्स वहां आते हैं। अब फिर जयपुर का नंबर आता है उन्नीस सौ अड़सठ में जयपुर में कामराज एक बार फिर से अध्यक्ष बनते हैं तीसरी बार, लेकिन इसी जयपुर से उनको हटाए जाने की या उन्हें रिप्लेस किए जाने की कवायदें शुरू हो गई। कामराज फिर हटा दिए गए। बाद में सतहत्तर में चुनाव हुआ जिसमें देवकांत बरुआ थे, देवकांत बरुआ हारे चुनाव। उसके बाद में सतहत्तर के 20 साल बाद उन्नीस सौ संतानवे में चुनाव हुआ। तो उन्नीस सौ संतानवे में जो चुनाव हुआ उसमें चुनाव में तीन लोग खड़े हुए थे जिसमें शरद पवार थे। 800 के आसपास वोट शरद पवार को मिले थे, लेकिन चुनाव जीता सीताराम केसरी ने। राजेश पायलट, जी हाँ, सचिन पायलट के पिता राजेश पायलट भी उस चुनाव में खड़े थे, लेकिन वो तीसरे स्थान पर रहे।
तीन सौ और कुछ अधिक वोट उनके आए थे। उसके बाद में जब 2000 में चुनाव हुआ और कांग्रेस संतानवे से 2000 तक उठापटक की स्थिति में ही रही, पी एस संगमा, तारिक अनवर और शरद पवार एक अलग पार्टी बना लेते हैं, एनसीपी। तारिक अनवर हालांकि वापस कांग्रेस में आ गए, संगमा ने फिर एक और अलग पार्टी बना ली। तो दस बज के दस मिनट पे दिल्ली में एक मीटिंग होती है और उस दस बज के दस मिनट वाली घड़ी ही एनसीपी का चुनाव चिन्ह है, आप देख सकते हैं। तो ये सारा होता गया है कांग्रेस में। 2000 में जब सोनिया गांधी चुनाव लड़ती हैं तो जितेंद्र प्रसाद उनके सामने चुनाव लड़ते हैं, लेकिन जितेंद्र प्रसाद मात्र चौरानवे वोट पाते हैं और सोनिया गांधी को 7400 वोट मिलते हैं। सोनिया गांधी ऐसी अध्यक्ष बनती है कि फिर उन्हें कोई नहीं हिला पाया। 2013 में फिर जयपुर आता है। जयपुर में जयपुर अधिवेशन में राहुल गांधी की कांग्रेस में एंट्री करवाई गई, उन्हें यूथ कांग्रेस से राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष बना, उपाध्यक्ष बनाया गया। फिर राहुल गांधी बाद में अध्यक्ष बनते हैं कांग्रेस के, उनके नेतृत्व में जब पार्टी चुनाव हारती है तो 2019 में वो इस्तीफा दे देते हैं। 19 के जयपुर अधिवेशन में एक बार फिर से सोनिया गांधी को सदारत दी गई। तो कहने का मतलब है कांग्रेस में जो समस्या हो, अभी जो समस्याएं चल रही है उसकी जड़ जयपुर अधिवेशन या जयपुर रहता है। ये एक बड़ी देखने वाली चीज है कि rajasthan किस तरह से अपनी इन कांग्रेस में जो विरोध के स्वर हैं उसको ऊपर उठाने में कितना प्रभावी रहा है। आपने देखा होगा कि पहली जो कुर्सी जिसकी खींची गई पूरे देश में किसी राज्य में, तो वो जयनारायण व्यास थे, जयपुर में ही वो पंगा हुआ था। पहला अगर किसी विपक्षी विधायकों की सदस्यताएं रद्द की गई दो विधायकों की पहली बार, तो वो जयपुर में ही आमेर के विधायक थे, तेज सिंह थे, उसके अलावा महारावल संग्राम सिंह थे, उन दो लोगों की। उसके अलावा दल बदल जो हुआ वो भी जयपुर से ही हुआ, जो जोधपुर महाराजा के लोग थे कुछ विधायक जीते हुए जिनको कांग्रेस ने। तो जयपुर जो है वो एक ट्विस्ट वाली जगह रहा है हमेशा से ही, और जयपुर ही में सचिन पायलट ने एक और गुगली डाली है। अब देखना है कि सचिन पायलट का ये जो प्लेन है, ये जो स्टाइल है, ये जो स्वैग है, ये जो अंदाज है, ये जो फैन फॉलोइंग है, ये दिसंबर 2023 तक का वेट करवाती है कि जनता के लिए वो कोई विकल्प लेके आएंगे, या फिर ये उसी तरह से ये तीसरा मौका है कि जब सचिन पायलट का प्लेन टेक ऑफ हुआ है, अब वो कहाँ जाके उतरता है, यह देखने वाली बात होगी। rajasthan की राजनीति से जुड़े हुए खास और विशेष खबरों के लिए सब्सक्राइब करें thinQ360 को और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं।